Hello parents, welcome back to my channel parenting and education. आज का video उन पेरेंट्स के लिए है जो अपने बच्चे की एडमिशन आरटी थ्रू करना चाहते हैं, पर वो इस साल आरटी का फॉर्म नहीं भर पाए और अगले साल उन्हें आरटी का फॉर्म भरना है। सो, आज के वीडियो में मैं आपको आरटी लॉटरी एडमिशन कैसे होती है इसके बारे में पूरी जानकारी दे रही हूँ। सो, video को एंड तक देखते रहिए, इसका एक पॉइंट भी स्किप मत कीजिए क्योंकि कोई भी ज़रूरी जानकारी आपसे मिस हो सकती है। और फ्रेंड्स, ऐसे ही आरटी से जुड़े नए इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल Parenting and Education को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कीजिए और जितना हो सके अपने फ्रेंड्स और फैमिली में इसे ज़रूर शेयर कीजिए। चलो तो आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम बात करेंगे कि RTE 25% free education क्या होता है। तो सबसे पहले तो मैं बता दूं, RTE means right to education act, और इस एक्ट को सरकार ने 2009 में बनवाया था। और इस एक्ट के अंतर्गत भारत देश में जितने भी गरीब बच्चे हैं, जिनकी इकोनॉमिक कंडीशन पुअर है, जो S C S T category के आते हैं, ऐसे बच्चों को शिक्षण का अधिकार होता है। और जितने भी प्राइवेट स्कूल है, जितने भी सरकारी और प्राइवेट स्कूल है, उनमें 25% रिजर्व कोटा है, उसके थ्रू बच्चे फ्री में एजुकेशन ले सकते हैं। और आरटीई की जो एडमिशन होती है वो लॉटरी के थ्रू होती है। सो, अभी हम देखते हैं कि आरटीई के फॉर्म कब निकलते हैं। आरटीई की ऑफिशियल जो अनाउंसमेंट होती है वो जनवरी महीने में होती है और इसके फॉर्म निकलते हैं फरवरी के फर्स्ट और सेकंड वीक से। और ये डिपेंड करता है, मीन्स कि आरटीई की जो एडमिशन होती है वो स्टेट वाइज और डिस्ट्रिक्ट वाइज अलग अलग होती है, तो उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर वो अनाउंसमेंट कर देते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, पेरेंट्स के पास कितना समय होता है? तो अगर फरवरी महीने के फर्स्ट और सेकंड वीक में फॉर्म निकलते हैं तो फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट होती है वो मार्च के फर्स्ट वीक या फिर सेकंड वीक तक होती है। मीन्स पेरेंट्स के पास पूरा एक मंथ का समय होता है अपने बच्चों की एडमिशन का फॉर्म भरने की। क्वेश्चन नंबर थ्री, आरटी का रिजल्ट कब लगता है? तो आरटी का रिजल्ट अप्रैल महीने में लग जाता है और इसकी जो एडमिशन प्रोसेस है वो तीन राउंड में होती है, फर्स्ट राउंड, सेकेंड राउंड और थर्ड राउंड में। क्वेश्चन नंबर फोर, आरटी का फॉर्म भरने के लिए एज क्राइटेरिया क्या होता है? आरटी में नर्सरी टू एट स्टैंडर्ड तक पढ़ाई फ्री होती है, लेकिन यहाँ पर फॉर्म भरने के लिए नर्सरी टू फर्स्ट स्टैंडर्ड तक ही फॉर्म भर सकते हैं। और इनका जो एज क्राइटेरिया होता है वो हर एक साल बदलता है और हर साल में एज के लिए प्रॉपर गाइडलाइन आती है। जब इनकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाएगी तो वो नोटिफिकेशन में ही एज क्राइटेरिया दिया रहता है। आरटी का फॉर्म भरने के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगते हैं?
आरटीई का फॉर्म भरने के लिए कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए, जैसे बच्चों का आधार कार्ड, बच्चे का बर्थ सर्टिफिकेट, अगर बच्चा कैटेगरी में आता है तो कास्ट सर्टिफिकेट। अगर आप ओपन कैटेगरी में हो तो आपके पास इनकम सर्टिफिकेट और इनकम में भी आपके एनुअल इनकम एक लाख से कम होनी चाहिए। इसके अलावा आधार कार्ड भी बहुत ज़रूरी होता है। और अब सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक बात करते हैं कि आरटी में नंबर लगने के बाद फ़ीस कितनी लगती है। तो देखिए, अगर आपके बच्चे का नंबर प्राइवेट स्कूल में लगता है तो हर एक प्राइवेट स्कूल की अपनी अपनी अलग फ़ी होती है, लेकिन अब लेकिन अगर आपके बच्चे का नंबर आर टी थ्रू लग, लग जाता है तो उसको सिर्फ ट्यूशन फ़ी माफ़ होती है, लेकिन बच्चे का यूनिफॉर्म, बच्चों की बुक्स, बच्चे के आई कार्ड, स्कूल वैन, इन सारी बातों की फ़ी आपको भरनी होती है। सो पेरेंट्स, उम्मीद करती हूँ कि आज की मेरी जानकारी आपको इन्फॉर्मेटिव हेल्पफुल लगी है। अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करके जितना हो सके मेरी ये वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कीजिए। और फ्रेंड्स, RTE lottery admission पर मैंने पूरी सीरीज़ बनाई है। उस सीरीज़ में मैंने हर एक टॉपिक पर डिटेल में वीडियो बनाए हैं। अगर अभी तक आपने वो सारे वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाके ज़रूर एक बार वो वीडियो देख लीजिए। इसके अलावा भी फ्रेंड्स, आपको कोई डाउट्स आते हैं, अगर आपको कोई जानकारी चाहिए तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट करिए, मैं ट्राई करूँगी कि आपके सारे कमेंट्स का आंसर दूँ। फिर मिलते हैं एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Bye, take care.